हेलो स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक है वो है Rosenmund रिएक्शंस। ठीक है, तो यहाँ पर जो हम स्टडी करने वाले हैं वो क्या स्टडी करने वाले हैं, Rosenmund रिएक्शंस। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएजेंट है। आप इसको यहाँ पे आप देखिए P D B S O four H two जो है, इसको P D B S O four को हम क्या बोल देते हैं, Rosenmund catalyst. क्या बोलते हैं, Rosenmund catalyst. ठीक है, चलिए यहाँ पर सबसे पहले इस रिएक्शंस को समझने से पहले क्या करते हैं कि हम catalyst के बारे में समझ लेते हैं। अगर जैसे ही हम catalyst के बारे में समझ लेंगे तो बाकी चीज़ें और आसान हो जाएंगी समझने के लिए जब हम फर्दर किसी रिएक्शंस को एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए कि ये जो palladium मेटल है ये जो है मेरा रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है। कैसा करता है, रिड्यूसिंग एजेंट। ठीक है, अब ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। ठीक है ना, ये रिड्यूस कर देगा, लेकिन इसके रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी से बचने के लिए हम क्या यूज करते हैं, BaSO4। जैसे palladium catalyst का फॉर्मेशन करना होगा तो हम BaSO4 को भी इंट्रोड्यूस कर देंगे, क्योंकि ये क्या कर देता है, palladium जो catalyst है इसकी सरफेस एक्टिविटी को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। तो BaSO4 क्या हो गया, POISO1, poison catalyst की तरह काम करेगा। कैसा काम करेगा, पॉइजन catalyst की तरह काम करेगा। ठीक है ना। चलिए ये दो चीजें तो हमने समझ लिया, लेकिन हमने BaSO4 को यूज क्यों किया, पॉइजन catalyst हमने यूज क्यों किया, उसका रीजन अब मैं आपको बता देता हूं कि इसका रीजन क्या है। चलिए तो यहाँ पे एक reaction लेते हैं और उसके थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि हमने BaSO4 क्यों लिया है। ठीक है ना। अगर मान लेते हैं कि मेरे पास यहाँ पर जो है मैंने एसेट aldehyde लिया, सॉरी एसेट ये जो है acyl chloride लिया हुआ है, ये कंपाउंड है, और यहाँ पर मैंने क्या यूज किया हुआ है, H2 और PD। ठीक है ना। यहाँ पर हमने BaSO4 use नहीं किया हुआ है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो acyl chloride आप जो देख रहे हैं यहाँ पर ये क्या हो जाएगा कि ये जो है C H three C O और यहाँ पे H में कन्वर्ट हो जाएगा। किस में कन्वर्ट हो गया, aldehyde में, एसेट aldehyde में, और यहाँ पे acyl chloride है। ये रिड्यूस कर दिया क्योंकि ये रिड्यूसिंग एजेंट है तो aldehyde में, लेकिन अब ये यहाँ पर नहीं रुकेगा क्योंकि इसकी रिएक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। समझ में आ रही है बात, ये जो रिड्यूसिंग एजेंट है इसका रिएक्टिविटी क्या है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिविटी है। इसकी वजह से ये क्या करेगा, फर्दर आप देखेंगे कि यहाँ पे H2 जो है, PD जो है, इसको फर्दर ये रिड्यूस करके किस में कन्वर्ट कर देगा, इथेनॉल में कन्वर्ट कर देगा। समझ में आ रही है बात, किस में कन्वर्ट कर देगा, इथेनॉल में। तो अब हमें क्या करना है कि अगर हमें acyl chloride से aldehyde चाहिए, अब बात समझ रहे हैं क्या बोल रहा हूँ, हमें क्या चाहिए, acyl chloride से अगर aldehyde ग्रुप चाहिए, क्या चाहिए, aldehyde ग्रुप, तो हमें क्या करना पड़ेगा, H2 पीडी के साथ साथ हमें पॉइजन catalyst भी यूज करना पड़ेगा, नहीं तो ये जो aldehyde ग्रुप है ये फर्दर एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसको हम प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए हम क्या यूज करते हैं, BaSO4। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। क्योंकि अगर हम पीडी, अगर H2PD use करते हैं तो ये फर्दर क्या होगा, aldehyde में, और aldehyde के बाद एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, और फिर हम उसको, हम जो हम aldehyde प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं वो प्रोडक्ट नहीं बनेगा, ठीक है। तो मेन इसका यूज करने का मोटो यही था कि अगर BaSO4 आप यूज करोगे तो इसकी रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, और फिर हम acyl chloride से aldehyde फॉर्मेशन कर सकते हैं। सो, चलिए एक दो रिएक्शंस के साथ हम इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या होता है। हाँ, तो इन रिएक्शंस को एक बार इरेज कर लेता हूँ। हम्म, चलिए अब देखिए यहाँ पर क्या है कि ऊपर जो आप रिएक्शन देख रहे हैं, इस रिएक्शन की बात करें तो यहाँ पे क्या हुआ है, बेंजोइल क्लोराइड दिया हुआ है, और बेंजोइल क्लोराइड के साथ साथ में हमने क्या लिया हुआ है, PdBaSO4। इस catalyst को हम क्या बोल देते हैं, Rosenmund catalyst. और Rosenmund catalyst जैसे ही हम यूज करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, acyl chloride किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, बेंजाइलिक, सॉरी बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि aldehyde ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसी रिएक्शंस को हम क्या बोल देते हैं, Rosenmund reaction बोलते हैं, क्योंकि एक जो साइंटिस्ट थे Rosenmund साइंटिस्ट ने, उन्होंने इसे फर्स्ट टाइम इसका सिंथेसिस किया था। क्या किया था, फर्स्ट टाइम जो सिंथेसिस था वो Rosenmund नाम के साइंटिस्ट ने किया था, तो उसके नाम पर ही ये रिएक्शन पड़ गई है, ठीक है ना। अगर मैं मान लेता हूँ कि मेरे पास या कोई और भी हम रिएक्शन ले सकते हैं यहाँ पर, कि यहाँ पर जो दिया हुआ है C H three C O O C L, अब यहाँ पर हमने क्या यूज किया हुआ है, एच टू, ठीक है, फिर P D B A S O four. तो अब ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये जो एसिल, सो acyl chloride है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, aldehyde में। समझ में आ रही है बात, किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये aldehyde में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन मैं मान लेता हूं कि चलिए मैं यहाँ से BaSO4 को रिड्यूस कर दिया, हटा दिया, BaSO4 को अगर मैंने आ, निकाल दिया catalyst से, तो ये प्रोडक्ट, अब ये मेरा बेंजिल जो aldehyde ग्रुप है, अब ये aldehyde ना होके अब ये फर्दर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एक बार और रिड्यूस होके ये C H two, C H three, C H two और ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एल्कोहल में। इसी रिएक्शन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, BaSO4 use करते हैं, पॉइजन catalyst. समझ में आ रही है बात? तो उम्मीद करता हूं कि ये रिएक्शन आप लोगों को समझ में आई होगी। Thank you.